स्वागत है दोस्तों आपका इस बेहद खास कार्यक्रम में। मैं आपका अपना Raman Malhotra astrologer and gemstone expert. दोस्तों आप देख रहे हैं बेहद खास कार्यक्रम। ये जेमोलॉजी के ऊपर भी है, ज्योतिष के ऊपर भी है, वास्तु के ऊपर भी है, न्यूमरोलॉजी के ऊपर भी है। बहुत ढेरों एपिसोड। अगर आपने अभी ये चैनल सब्सक्राइब करा है तो आप बहुत एपिसोड मिस कर चुके हैं। मैं बताऊं कितने? लगभग 2000 एपिसोड वो तो आप मिस कर चुके हैं, लेकिन कोई बात नहीं, आप उसे देखिएगा, बैक टू बैक आप उसे देखना शुरू करिए, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा लगेगा। हर एक सवाल का जवाब उन एपिसोड्स के अंदर है, क्योंकि 2000 एपिसोड है, जाहिर सी बात है पता नहीं कितने घंटों के एपिसोड्स होंगे। लेकिन मैं ये नहीं बोल रहा कि एक दो दिन में आप देखिए, धीरे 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 आप देखते चले जाइए। तो दोस्तों जब भी बात रत्नों की होगी तो सिर्फ एक चैनल, जब भी बात नगीनों की होगी, जेमस्टोन्स की होगी, लकी जेमस्टोन्स की होगी या सेमी प्रीशियस स्टोन्स की होगी, तो सिर्फ और सिर्फ आपको एक ही चैनल पे ये सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी, वो है RAMAN MALHOTRA। तो आपको ये सब्सक्राइब करना पड़ेगा। और आज का जो एपिसोड आपको दिखाने जा रहे हैं, बताने जा रहे हैं, जो इंफॉर्मेशन देने जा रहे हैं, ये ज्योतिष के माध्यम से ही आपको दे रहे हैं। तो आइए चलते हैं हमारे एपिसोड की तरफ।
Five, four, three, two, one.
दोस्तों बात करेंगे शनि और चंद्रमा की युति की, यानी जन्म कुंडली के अंदर अगर ये दोनों एक ही बॉक्स के अंदर या आमने सामने हो जाएं, एक ही राशि के अंदर, तो विष दोष का निर्माण होता है, जन्म होता है, बर्थ होता है। अब मैंने आपको बोला है विष दोष, इसे विष योग भी बोलते हैं, दोष भी बोलते हैं। तो ये बहुत भयानक अपने आप में इसके जो परिणाम आते हैं बहुत खतरनाक, बहुत भयानक होते हैं। अधिकतर कुंडलियों के अंदर ये योग बना हुआ है और उन्हें बहुत बुरे फल ये योग प्रदान करता है। एक चीज मैं आपको बता दूं, शनि और चंद्र बड़ा ध्यान से समझने वाली चीज है। अब कई लोग हमें आके बोलते हैं जी हमारी कुंडली में शनि चंद्र का विष योग है या था, लेकिन 50 साल हो गए हमें तो अभी तक कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं आई, ट्रबल नहीं आया। तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, जब वो बॉक्स एक्टिव होता है, अब सुनिएगा, 12 बॉक्सेस हैं, पहले बॉक्स से लेके 12 बॉक्सेस तक, हर एक बॉक्स के अंदर अलग-अलग राशि, अलग-अलग ग्रह।
जब तक वो बॉक्स एक्टिव नहीं होगा, यानी उस बॉक्स की महादशा नहीं लगेगी, शनि की महादशा आपको 19 साल की नहीं लगी तो कैसे होगा? नहीं होगा। चंद्रमा की महादशा 10 साल की अगर वो नहीं लगी तो ज़ाहिर सी बात है। तो कहने का भाव क्या है? देखिए, जब आप कुंडली को देखते हैं, जब आप अपने चार्ट को देखते हैं, तो उसमें ये बहुत ध्यान देने वाली बात है कि जब वो एक्टिव होते हैं ना, फिर तो दुनिया की कोई ताकत नहीं है जो आपको अच्छे परिणाम दे पाए। हाँ, दो तीन चीजों के अंदर बहुत ये एक्टिव बढ़िया भी रहते हैं, जैसे पॉलिटिशियंस की कुंडली के अंदर ले लो आप, राजनेता या आप ऐसी कोई जर्नी कर रहे हैं रिलेटेड टू, जैसे कि आप मान लेते हैं चुनाव लड़ना चाहते हैं, या आप, आपको लग रहा है कि ना मैं बन सकता हूं पॉलिटिशियंस, या मैं अपने आप को उस लाइन के अंदर नेता, बहुत बड़े-बड़े लीडर, तो ऐसी कुंडलियां जो होती हैं उनके कु-, अ, चार्ट के अंदर ये जो योग है ये फल अच्छा ही देगा। अब चलते हैं 12 बॉक्सेस के अंदर ये जो योग है ये क्या-क्या करेगा। तो मैंने अभी आपको बताया है, जब तक ये महादशाएं नहीं लगेंगी तब तक ये पूर्णतः एक्टिव नहीं होंगे। ये चार चीजों का निर्माण करेंगे बॉडी के अंदर। इसमें चंद्रमा की महादशा लग जाए या शनि की लग जाए, एक डिप्रेशन के शिकार हो जाएंगे आप, बहुत बुरे वाले डिप्रेशन के। दो, ग्राफ गोली की तरह नीचे भागेगा एकदम से, यानी कि आप बहुत ऊंचाई पे बैठे हैं, बहुत जबरदस्त आपकी पकड़ है अपनी फील्ड के अंदर, तो समझ लीजिएगा महादशा लगते ही ये ग्राफ नीचे की ओर भागना शुरू हो जाएगा। तीन, बीमारियां आपका पीछा नहीं छोड़ेंगी, कभी कुछ कभी कुछ, ये लगा ही रहेगा। इसमें से भयानक रोग भी हो सकते हैं और नॉर्मल रोग भी हो सकते हैं। अब नंबर चार पे चौथा जो आपको इसमें रिजल्ट्स आएंगे, मैंने अभी आपको बोला है विष योग। मन कहीं नहीं लगेगा, मन नहीं टिकेगा। मन का कारक कौन है? चंद्रमा है। आप अपनी ओर से एक चीज को भूल जाएंगे, वो है हंसना या बहुत ज्यादा हर्षोल्लास हो जाना। ये चीजें जिंदगी से निकल जाएंगी, यानी कलर्स निकल जाएंगे और ब्लैक एंड व्हाइट जिंदगी आपकी हो जाएगी। तो दोस्तों, I hope so आपको ये जो एपिसोड आप देख रहे हैं ना, ये अच्छा लग रहा होगा। अभी एक हिस्सा आपने देखा है, एक हिस्सा भी और आने वाला है।
ये जो जानकारी होती है, ये जो इंफॉर्मेशन होती है, ये अपने आप से कहीं नहीं बताई जाती। ये सिर्फ और सिर्फ जो ज्ञान है, विद्या है, ज्योतिष है, उसके माध्यम से ही आपको बताई जाएगी। क्योंकि बोला जाता है ज्योतिष एक समुंदर है, आप जितना नीचे चलते चले जाएंगे ये और गहरा होता चला जाएगा। तो आपका टेस्ट, आपका स्वाद एपिसोड का खराब ना करते हुए आइए चलते हैं हमारे एपिसोड की तरफ। दोस्तों, महादशाएं इतनी एक्टिव हैं, 19 साल की महादशा शनि की है। आप ये खास ख्याल रखिएगा, 19 वर्ष जिंदगी का एक पूर्णतः हिस्सा आपका निकल जाता है। क्योंकि आज के युग के अंदर उम्र है ही कितनी, 70-80 साल होगी जिनकी बहुत ज्यादा है। तो दोस्तों उम्र है ही कितनी आज के युग के अंदर, 80 साल बहुत ज्यादा उम्र के अंदर माना जाता है। तो जिंदगी का एक हिस्सा, एक पड़ाव शनि की महादशा ने खा लिया। एक और चीज मैं आपको बता दूं, शायद आपने अभी इस चीज के बारे में कभी विचार नहीं करा होगा या सुना नहीं होगा। ये जो योग है ना, इसकी महादशाएं कभी भी आपको 20-21 साल की उम्र में नहीं लगनी चाहिए। यह भी खास ख्याल रखने वाली बात है। अगर 20 साल की उम्र में शनि की महादशा लग गई तो भैया बेड़ा गर्क हो जाएगा सारे का सारा। 40 साल तक आप क्या करेंगे? सारे काम बिगड़ गए, हेल्थ इश्यू खड़े हो गए, मानसिक तनाव हो गया, क्योंकि उस समय के अंदर क्या होता है, शादी भी उस समय के अंदर होनी है, औलाद का सुख भी उस समय के अंदर मिलना है, और अपने आप को आप स्टैंड भी उस समय के अंदर करेंगे। तो ओवरऑल कहने का भाव क्या है कि ये जो महादशाएं हैं ना, या तो बिल्कुल छोटी उम्र में लग जानी चाहिए, या फिर आप समझ के चलिएगा बिल्कुल एंड में लगनी चाहिए। एनी how, ये तो अपने हाथ में नहीं हो सकता। अब एक और चीज मैं बता दूं, जिन जिन की कुंडलियों के अंदर शनि चंद्र इकट्ठे हैं, उनकी भाषा के अंदर कड़वाहट आएगी। बेशक वो जितना मर्जी अपने आप को उस भाषा में सुधार लेकर आए, लेकिन कुछ ना कुछ लोगों को अटपटा लगेगा। उनको ऐसा ही लगेगा कि ये जहर ही उगल रहे हैं, विष है ना तो जहर ही बाहर जाएगी। अब चंद्रमा की महादशा मैंने आपको बोला है, वो भी नहीं लगनी चाहिए, क्योंकि चंद्रमा जागेंगे तो शनि को भी एक्टिव करेंगे। टक्कर इन दोनों की है, भुगतना किसे पड़ेगा? हमें।
लेकिन हाँ, मैं आपको एक चीज बता दूँ, चार ऐसे उपाय हैं इस योग से बचने के लिए, इस दोष से बचने के लिए। ज्योतिष के माध्यम से मैं आपको चार ऐसे उपाय दूँगा जो आप करेंगे, आपको बहुत लाभ, बहुत फायदा तुरंत मिलना शुरू हो जाएगा। लेकिन बहुत श्रद्धा, विश्वास, ऑनेस्टी के साथ आपको इन उपायों का सहारा लेना पड़ेगा। तो आइए चलते हैं, हमारे चार ऐसे कौन से उपाय हैं जो ज्योतिष के समंदर से हमें निकल कर मिले हैं। चार ऐसे कतरे, चार ऐसी बूंदें जो हमारी जिंदगी बदल दें। तो नंबर एक पे आपको चांदी का कड़ा पहनना पड़ेगा, राइट हैंड में सिल्वर का कड़ा। ये कास्टिंग कड़ा होगा, ना तो इसमें कोई कट होगा, ना इसमें कोई ज्वाइंट होगा। इसका जो वजन होगा 40-50 ग्राम प्लस आप लीजिएगा और मंडे के दिन आपने इसको डालना ही डालना है। ये आप पूरी की पूरी जो आपकी जर्नी रहेगी उसमें इसको उतारना नहीं है। और हाँ, साथ में चांदी के गिलास में आपको दूध भी पीना पड़ेगा, पानी भी पीना पड़ेगा, तो इसको भी आप बिल्कुल पूरी की पूरी महादशा के अंदर एक्टिव रखेंगे। ये भी उपाय बहुत जबरदस्त है। नंबर दो पे चलते हैं। दूसरा उपाय क्या है? दूसरा उपाय है आप मोती धारण करें। मोती कौन सा होना चाहिए? व्हाइट होना चाहिए? नहीं, बिल्कुल नहीं। आपको ब्लैक मोती धारण करना पड़ेगा, यानी काले रंग का मोती आता है। यह भी साउथ सी आता है, नेचुरल आता है, हंड्रेड परसेंट जेन्युइन होता है। आपको राइट हैंड के लिटिल फिंगर में चांदी में ब्लैक मोती सेवन कैरेट प्लस आपको डालना पड़ेगा। मंडे के दिन पूजा करवा के, शुद्ध करवा के, लेबोरेटरी टेस्टेड ही डालना है। 2.72 इसकी हाईएस्ट ग्रेविटी आएगी। नंबर तीन पे चलते हैं। तीसरा उपाय, भगवान शंकर महादेव की उपासना। ओम नमः शिवाय का जाप करें, महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें, सुने, शिव महापुराण पढ़ें, बहुत लाभ, बहुत फायदा मिलेगा दोस्तों। आप हैरान हो जाएँगे अगर आप मेरी एक बात मानेंगे ना। अगर आपको कुंडली में ये अभी के अभी आपको लग रहा है कि यार मैं बहुत ट्रबल में हूं, तो मेरे कहने पे ओम नमः शिवाय का आप जाप शुरू कर दें। ऐसे ही बैठे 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 मन के अंदर चैंटिंग करें और उसका लाभ आपको तुरंत आना शुरू हो जाएगा। अब चौथा उपाय बताने जा रहा हूं, बहुत जबरदस्त, बहुत धुरंधर उपाय है। इसको आप करेंगे तो समझिएगा कि बहुत जबरदस्त आपको फायदा मिलना शुरू हो जाएगा। अब चौथे उपाय के अंदर आपने करना क्या है दोस्तों, बहुत सिंपल चीज बताने जा रहा हूं। आपने चावल, चीनी, मिश्री, सफेद कपड़ा और साथ में 10-20 रुपए मैं फिर से बता दूं कि इन चारों चीजों को आपने मंदिर में ब्राह्मण को दान करना है। कौन से दिन? मंडे। ये कब करना है? एक महीने में एक उपाय आप लेना शुरू कर दें, आपको बीमारियों से राहत मिलेगी, आपको इन सब चक्करों से बाहर आ जाएंगे। अभी तो मैंने आपको देखिए 10-5% ही बताया है। बोला जाता है जिस तन लागे सो तन जाने, जो भोग रहा होता है उसे ज़्यादा पता होता है। लेकिन एपिसोड बहुत लंबा हो जाएगा, बहुत लेंथी हो जाएगा, तो जाहिर सी बात है इतनी चीज़ें हम यहाँ पे नहीं बोल पाएंगे। हाँ, एक चीज़ मैं आपको बता दूं, डरने की, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। कभी ये मन के अंदर विचार ना लेके आना, हाय मेरे ऊपर किसी ने कुछ कर दिया है, तंत्र क्रियाएं हैं, मंत्र क्रियाएं हैं, क्योंकि इस, इस समय के अंदर आप ऐसे ओझा, तांत्रिक, मांत्रिक, जांत्रिक इनके चक्करों में भी पड़ेंगे, बड़ा पैसा खराब करेंगे आप अपना। उपाय भी आपको वो करवाए जाएंगे जिसका कोई लॉजिक नहीं है, उसमें भी आप अपना बड़ा पैसा खराब करेंगे। मैंने चार उपाय बताए हैं, तुरंत इसे करिए, इमीडिएटली इसे आप अपनी लाइफ के अंदर लेकर आएं और इस दोष से मुक्ति पाएं। आजीवन जिंदगी भर के लिए आपको ये दोष से आप मुक्त हो जाएंगे। कंप्लीट, बिल्कुल 100% कंप्लीट एपिसोड हो चुका है दोस्तों। ये जो एपिसोड आपने देखा है इसके अंदर आपको छोटी-छोटी बहुत बारीक इंफॉर्मेशन भी दी गई है। कौन से ग्रह, कौन से नक्षत्र, कौन से रत्न, कौन सा दिन, कौन सा मान, क्या उसकी पूजा होनी चाहिए, क्या उसके ईच एंड एवरीथिंग आपको बताया गया है। तो I hope so आप इस एपिसोड को समझेंगे। अगर आप ज्योतिष लर्न कर रहे हैं, जेमोलॉजी लर्न कर रहे हैं, तो ये सिर्फ और सिर्फ एपिसोड आपके लिए है। तो दोस्तों इधर एक नंबर डिस्प्ले हो रहा है nine eight seven six seven two six four nine two, one of the best number आपके लिए, आपके फैमिली मेंबर्स के लिए। आपको करना क्या पड़ेगा, इस नंबर के ऊपर व्हाट्सएप भी चल रहा है, आप अपना नाम, डेट ऑफ बर्थ, टाइम छोड़ दें। अगर किसी कारणवश आपका डेट ऑफ बर्थ आपको लग रहा है गलत है, कुछ हेर फेर है, तो फिर दोनों हाथों की लकीरों की फोटो आप वहां पे व्हाट्सएप कर दें। आपको प्रोसीजर आएगा, उस प्रोसीजर को आप फॉलो करिए और आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा by the name of RAMAN MALHOTRA। दोस्तों ट्विटर, इंस्टा, फेसबुक सब पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मैं आपको एक चीज बता दूं, ज्योतिष कोई वहम नहीं डालती। मैं बार-बार बोलता हूं, astrology is a science and the calculation of math, nothing else, और कुछ नहीं है। भगवान वो है, ग्रह नक्षत्र उसके नौकर हैं। तो I hope so ये सारी इंफॉर्मेशन आपके काम आएगी। तो I hope so आपको ये इंफॉर्मेशन बहुत काम आएगी। तो तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, have a nice day.